उस इंसान के लिए जो इस जीवन को एक विशाल संभावना की ओर एक सोपान के रूप में देख रहा हो, उसके लिए कोई असफलता नहीं होती।
Who is seeing this life for a larger possibility. For him, for one,
जो इंसान इस जीवन की साधारण घटनाओं को ही जीवन का लक्ष्य मानता हो, सिर्फ उसके लिए सफलता और असफलता होती है। अगर आप जीवन को बस एक विशाल संभावना के लिए एक सीढ़ी के तौर पर देख रहे हैं, अगर आपके साथ कुछ अच्छा होता है, उसे आप अपनी भलाई के लिए इस्तेमाल कीजिए। अगर आपके साथ कुछ बुरा होता है, उसे भी आप अपनी भलाई के लिए इस्तेमाल कीजिए। जब अर्थव्यवस्था उछाल पर थी, जब हर मूर्ख सफल हो सकता था,
no, it didn't take much.
ज्यादा की जरूरत नहीं थी। जब अर्थव्यवस्था उछाल पर होती है तो हर कोई उसके साथ उड़ता है, है ना? अभी कुछ दिनों से मंदी चल रही है। अब सफल होने के लिए कुछ और चाहिए।
So,
तो जब अर्थव्यवस्था उछाल पर थी, तब आप अपने पास आने वाले पैसे के प्रति थोड़ी अनासक्ति ला सकते थे। अब अर्थव्यवस्था उतार पर है, सारे नल बंद हो गए हैं।
it's time.
अब समय है यहां आने का, पहाड़ों में घूमने का।
There's a lot of time.
अब आपके पास ढेर सारा समय है, है ना? जब पैसा मौजूद था तो उसने आपका समय और जीवन ले लिया। अब नल बंद पड़े, ढेर सारा समय है, यही मौका है।
So it doesn't matter.
तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि क्या होता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके जीवन के साथ क्या होता है।
If you are seeing this life only
अगर आप इस जीवन को एक विशाल संभावना की ओर एक सीढ़ी की तरह देख रहे हैं, तब परिस्थिति चाहे जैसी भी हो, वो सुंदर और काम की होगी, बहुत ज्यादा काम की। एक बार एक किसान था, आपकी तरह,
who was tired of various
जो उन सभी प्राकृतिक घटनाओं से तंग आ गया था जो उसकी फसल की क्वालिटी को तय कर रही थी। तो एक दिन उसने शिव को पुकारा। ये एक वाइल्ड कार्ड एंट्री थी।
और वो उनके सामने पहुँच गया। शिव ने पूछा, क्या बात है?
He said, I'm tired of
उसने कहा, मैं प्रकृति की बेमौसम की बकवास से परेशान हो गया हूँ।
all the…
ज़ाहिर है कि आप किसान नहीं हैं। इतिहास गवाह है कि आप एक शिकारी थे। आप किसान नहीं थे। आपको नहीं पता कि खेती करना क्या होता है। आप प्रकृति को मेरे हाथों में क्यों नहीं सौंप देते? मैं किसान हूँ। मुझे पता है कि कब बारिश होनी चाहिए, कब धूप निकलनी चाहिए, कब हवाएँ चलनी चाहिए, मैं सब कुछ जानता हूँ। आप नहीं जानते क्योंकि आप बस एक शिकारी हैं और आप एक संन्यासी हैं। आप निश्चित रूप से एक अच्छे किसान नहीं हैं।
the wrong times.
गलत समय पर बारिश होती है, गलत समय पर चीज़ें हो रही हैं। आप ये सब मुझ पर छोड़ दीजिए। शिव भी अपनी धुन में थे, बोले, ठीक है, प्रकृति तुम्हारे हाथों में है। इसके बाद किसान ने अपनी फ़सल की योजना बनाई। उसने मक्के की फ़सल बो दी। बारिश। ज़मीन में डंडी डालकर देखा, ठीक है, छह इंच पानी भर गया है, रुक जाओ। फिर उसने हल चलाया, पौधे लगाए, दो दिन इंतज़ार किया, बारिश,
Mm.
धूप। आज मैं खेत में काम कर रहा हूँ, बादल। तो हर चीज़ उसकी मर्ज़ी के मुताबिक होती चली गई।
A beautiful.
मक्के की एक बहुत सुंदर फ़सल तैयार हो गई। वो खुशी से झूम उठा, देखा? यही अच्छा है, प्रकृति किसान के हाथ में ही होनी चाहिए। और जब फ़सल की कटाई का समय आया तो वो देखना चाहता था, क्योंकि चिड़ियाएँ नहीं आ रही थी। उसे हैरानी हुई। तब उसने जाकर देखा, हर चीज़ बहुत अच्छी और बड़ी बड़ी थी, लेकिन जब उसने खोल कर देखा तो अंदर दाना ही नहीं था। तब उसने सोचा, ये क्या हो गया? मैंने क्या गलती कर दी? उसे कुछ समझ नहीं आया, क्योंकि बारिश, पानी, धूप, उसने हर चीज़ ठीक तरीके से की थी। वो फिर से शिव के पास गया।
लेकिन वो इस हालत में थे। वो कई सालों तक उनके आँखें खोलने का इंतज़ार करता रहा। तब तक इतने सालों में उसका परिवार, उसके खेत वगैरह सब कुछ पुप। लेकिन वो जानना चाहता था, गलती कहाँ हुई? वो पहले एक किसान है। फिर जब शिव ने अपनी आँखें खोली, उसने पूछा, मैंने सब कुछ सही किया, लेकिन दाना आया नहीं है।
Then when Shiva opened his eyes, he asked,
क्या आपने मेरी फ़सल को बिगाड़ा है? शिव बोले, मैं देख रहा था। सब कुछ तुम्हारे नियंत्रण में था, इसलिए मैं दखल नहीं देना चाहता था।
the rain was great.
बारिश अच्छी हुई, धूप अच्छी मिली, हर चीज़ बढ़िया थी। लेकिन तुमने हवाओं को चलने से रोक दिया। मैं हमेशा तेज आंधियों को भेजता था, जो तुम्हारी फ़सल को डराती थी। लेकिन चूँकि पौधे धक्का और खतरा महसूस करते थे, वो अपनी जड़ों को मिट्टी में ज़्यादा गहराई तक ले जाते थे। इसीलिए दाने बनते थे। अब तुम्हारे पास मक्के की शानदार फ़सल तो है, लेकिन मक्का नहीं है। तो आपके जीवन की अलग अलग परिस्थितियाँ, या तो आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं, खुद को ज़्यादा मज़बूत और बेहतर बनाने के लिए, या आप बैठकर रो सकते हैं। चुनना आपको है। हर चीज़ को, इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि क्या होता है। आपके जीवन में सबसे भयंकर घटना हुई, उसका इस्तेमाल भी किया जा सकता है आपके विकास और आपकी खुशहाली के लिए। अगर आप साफ़ तौर पर देखते हैं कि आपके जीवन की छोटी मोटी घटनाएँ, जब मैं छोटी मोटी घटनाएँ कहता हूँ तो मेरा मतलब है आपका बिज़नेस, आपकी शादी, आपके बच्चे, ये सारी बड़ी चीज़ें। ये सभी चीज़ें बस एक सीढ़ी हैं। ये बात आपके लिए नई नहीं है,
Because in this culture,
क्योंकि इस संस्कृति में उन्होंने सदियों से ये बात आपके भीतर डाली हुई है। उन्होंने आपको बताया है कि आपका जीवन मुक्ति के लिए है। आपकी शादी, आपका बिज़नेस, आपकी सोशल लाइफ, ये सब बस वहाँ पहुँचने के साधन हैं। आप या तो इनके साथ चलते हैं या इनके बिना चलते हैं। आप चाहे संन्यासी हों या संसार में हों, आपका एकमात्र लक्ष्य मुक्ति है।
yes?
यह लक्ष्य सिर्फ़ संन्यासी के लिए नहीं था, हर किसी के लिए मुक्ति ही लक्ष्य है। अगर आप अकेले चल सकते हैं तो अकेले चलिए। आप अपनी पार्टी के साथ चलना चाहते हैं तो आप पार्टी के साथ चलिए, वो आपका चुनाव है। आप वहाँ जल्दी पहुँचना चाहते हैं तो अकेले चलिए। आप रास्ते में पिकनिक मनाते हुए वहाँ धीरे धीरे जाना चाहते हैं तो आप लोगों के साथ चलिए।
चुनाव आपका है, लेकिन महत्वपूर्ण चीज यह है कि आप जो भी कुछ कर रहे हो, लक्ष्य सिर्फ एक ही है। तो अगर आपने इसे तय कर लिया है तो जीवन की सारी घटनाएँ, हर चीज फायदेमंद है।
Everything is beneficial.
उछाल फायदेमंद है, मंदी तो असल में और भी ज्यादा फायदेमंद है। मंदी पर्यावरण की दृष्टि से भी बहुत अच्छी है।
No.
तो असफलता का डर, असफलता खुद ही काफी खराब है, डरने से इसमें और मसाला पड़ जाएगा, है ना? सफलता मिलती है इसलिए नहीं क्योंकि आप इसकी इच्छा करते हैं, बल्कि इसलिए क्योंकि आप इसे कमाते हैं।
Success happens to you.
हर कोई इसकी इच्छा करता है। यह आती तभी है जब आप काबिल होते हैं।